श्रीमद भागवद गीता अध्याई एक श्लोक नमबर छे युद्धा मनुष्चे विक्रांत उत्मुजाश्चे वीर्यवान सोभद्रो द्रोपदेयाश्चे सर्व एव महारत इसका श्रीहरी गीता में हिंदी में रुपांत्रन किया गया है कि श्री उत्मोजा युद्धा मन्यू प्राक्रमी वरवीर है सोभद्र सारे द्रोपदेये महारत इरण धीर है दुर्योधन अपने सेनापतेई गुरु द्रोणाचारे को बताते हैं कि पाणवो के पक्ष में महाप्राक्रमी युद्धा मन्यू अत्यनत शक्तिशाली उत्तमोजा सुभद्रा और द्रोपदी के महाशूरवीर पुत्र प्रतिक्ष रूप से युद्धा के लिए तैयार खड़े हैं कि श्रीमद भगवद गीता के पर्थम मध्याई में दोनों ही पक्षों का मुल्यांकन चल रहा है सन्जे जिस परकार बताते हैं कि दुर्योधन गुरु द्रोणाचारे को Пाण्डवों के पक्ष के बारे में कि वहां कicket Hey वीर योध्धा रहें किद्ने बल्शाली योध्धा हैं उसके बारे मर Shift & Suga अप्र अपठीर है और दोनों ही पक्ष्णों की योध्धा अपने समक्षपने प्रतिक्षा हम फ़े विपक्षी योध्धां के बल के बारे मेंuesta की ज़्यांकन कर रहें उनकिक शक्ति आंकलन कर रहें शत्रंज की बाजी का भाव समझते हैं वास्तों में ही शत्रंज की बाजी विज़ाई जा चुकी है दोनों ही पक्षे के वीर युद्धा चाहे वो प्यादा हो, चाहे वो अश्वा हो, चाहे वो गज हो, चाहे वो सिंग हो सबके सब इतने बलशाली हैं कि प्रतक्ष सामने वाले व्यक्ति को, सामने वाले युद्धा को समझ ही नहीं आ रहा कि कितने बलशाली होंगे कि एवल वो मुल्यांकन कर सकता है उसकी शक्ति का और हाँ दोनों ही पक्षों में दो खिलाड़ी भी है दुर्योधन के पक्ष से जो चाल चल रहे हैं वो है शकुनी और पानबु के पक्ष से जो उसे खेल को खेल रहे हैं वो है वासुदेव कृष्ण हरे कृष्ण